प्रतीक सहिचपाल ने मांगी अपने और नीहा के परिवार के साथ अपने सपोर्टर से माफी प्रतीक और नीहा की घर में रही केमेस्ट्री को बहुत जादा ट्रोल किया जा रहा है जिसके चलते प्रतीक ने कल भी नीहा के लिए एक स्टोरी डाली थी और अपने supporter से request की थी कि उनको भी equally blame करें नीहा की तरह और आज प्रतीक ने एक बार फिर्श माफी मांगते हुए story डाली जहां उन्होंने लिखा कि वो अपने परिवार और नीहा के परिवार से दिल से माफी मांगते हैं उनके लिए नेहा उनकी बहुत अच्छी दोस्त हैं अगर उनको शो में देखते हुए कुछ बुरा लगा तो वो उसके लिए शर्मिन्दा है साथी प्रतीक ने आगे लिखा जो इनसान एक बंद जगा पर होता है टोटले डिसकनेक्टेड भारी धुनिया से वो समझ सकता है कि अंदर रहना कितना मुश्किल है मैं सबसे माफी मांगता हूँ जिसको बुरा लगा क्योंकि हम दोनों के इरादे किसी को हर्ट करने के नहीं थे प्रतीक ने बाद में एक और स्टोरी डाली जहां उन्होंने अपने परिबार और सपोर्टर्स के लिए लिखा ये माफी उन लोगों के लिए जो मुझे प्यार और सपोर्ट कर रहे हैं वहीं उन्होंने अपने टोलर्स और हेटर्स को भी करारा जवाब देते हुए लिखा कि उनको फरक नहीं परता वो लोग क्या सोचते हैं बिग बॉस जुड़ी ऐसे ही लेटेस्ट अपडेट के लिए हमारे चैनल दीजी फीड वीडियो को सब्सक्राइब जरूर करें